तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पास कीज़ की। Google ने अनाउंस किया है कि अब आप अपने Google Account में, यानी कि अपने जीमेल अकाउंट पे, चाहे वो पर्सनल हो या ऑफिस का हो, वहाँ पर पास की यूज़ कर सकते हैं। पास कीज़ है क्या, कैसे काम करती है, क्या इसके सिक्योरिटी फीचर्स है, सारी डिटेल कैसे आप इसको अपने अकाउंट पे भी इनेबल कर पाएंगे अगर आप पास की यूज़ करना चाहते हैं, तो सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ पास की है क्या। पास की बेसिकली एक ऑथेंटिकेशन का तरीका है, जिस तरीके से हम अपना पासवर्ड डालते हैं, टू स्टेप ऑथेंटिकेशन होता है जहाँ पर पासवर्ड के साथ हम अपने एक फ़ोन पर या कहीं पर ओटीपी लेते हैं, उसी तरीके से पास कीज़ एक आ, किसी भी अपने अकाउंट में लॉगिन करने का तरीका है, जो कि Google ने अब अपने जीमेल अकाउंट पर ऑफर करना शुरू कर दिया है। यानी कि आप जीमेल में भी पास कीज़ यानी अपने Google Account पर पास कीज़ यूज़ कर सकते हैं। किस तरीके से पास कीज़ बनेंगी वो भी मैं दिखाऊंगा, साथ ही साथ इसमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे काम करेगा, वो भी हम इस बारे में बात करेंगे। अब पास कीज़ को बनाने से पहले उसका क्या तरीका है वो मैं आपको डिटेल में जाऊं, ये आप देख सकते हैं, उसका लिंक वगैरह मैं सब आपको शेयर करूंगा आपके साथ वीडियो में। बट उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो है कि आपके माइंड में जो क्वेश्चन है कि पास कीज़ अगर फ़ोन लॉस्ट हो जाएगा या आपका डिवाइस लॉस्ट हो जाएगा तो आप किस तरीके से उसे मैनेज करेंगे, पास कीज़ किस तरीके से बनती हैं, क्या उनका बेनिफिट है, वो सब हम बात कर लेते हैं। तो पास कीज़ का बेनिफिट ये है कि बार बार आपको अपना पासवर्ड याद नहीं करना पड़ेगा। आपका पासवर्ड, क्योंकि पासवर्ड एक, हालांकि आप चाहे कितना भी अपने उस तरफ से सिक्योर कर लें या टू स्टेप ऑथेंटिकेशन में भी phishing का या हैक होने का खतरा रहता है, पास कीज़ के केस में वो बच जाता है। पास कीज़ एक तरीके का एक आपके डिवाइस से बाइंडेड पासवर्ड है जो आपकी डिवाइस पर ही स्टोर होता है, यानी कि जिस डिवाइस पर आप पास की बनाएंगे उस डिवाइस पर ही आप बिना पासवर्ड एंटर किए लॉगिन कर पाएंगे अपने Google Account में। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है। मान के चलिए आपका डिवाइस कहीं गुम गया या किसी और के पास उसका एक्सेस चला गया, तो आप अपनी पास की को डिलीट भी कर सकते हैं अपने Google Account में लॉगिन करके। साथ ही साथ आप पास की इनेबल करने का ये मतलब नहीं है कि आप आपका पासवर्ड से आप अपने अकाउंट में लॉगिन नहीं कर पाएंगे, आप अपने पासवर्ड से भी अपने अकाउंट में लॉगिन कर पाएंगे। बस एक तरीके से एक आसान तरीका है, जिस तरीके से आप अपने ऐप्स को यूज़ करने के लिए अपना fingerprint यूज़ कर लेते हैं, उसी तरीके से लॉगिन करने के लिए Google Account पर आप पास कीज़ इनेबल कर दी गई हैं। एक तरीके से एक सब अच्छी चीज़ ये है, ज़्यादा सिक्योर है, पासवर्ड से ज़्यादा सिक्योर है, in fact two factor authentication से भी ज़्यादा सिक्योर है, क्योंकि ये जो इसमें जो प्राइवेट की है वो आपके डिवाइस पर ही स्टोर होती है। तो ये अपने आप में इसमें अच्छी चीज़ है। इसको क्रिएट कैसे करना है बहुत ही आसान है। उसके लिए आपको अपने Google Account में लॉगिन करना होगा और वहाँ पर अकाउंट सेटिंग्स में जाना होगा। मैं आपको अकाउंट सेटिंग्स इसलिए नहीं दिखा रहा क्योंकि वहाँ पर मेरी सारी पर्सनल डिटेल होंगी जो मैं इस वीडियो में, क्योंकि पब्लिकली शेयर हो रहा है तो मैं नहीं शेयर कर सकता। आपको अकाउंट सेटिंग्स में जाकर पास कीज़ ऑप्शन, सिक्योरिटी में पास कीज़ ऑप्शन मिलेगा, क्रिएट पास कीज़। वहाँ पर आप जाएंगे तो इस तरीके से आपको स्क्रीन देखने को मिलेगी। एंड्रॉयड डिवाइस पर ऑटोमेटिकली पास की बन जाता है, यहाँ पर आप यूज़ पास कीज़ कर सकते हैं, या जैसे मैं अब इस लैपटॉप पर ये टेस्टिंग करके दिखा रहा हूँ क्योंकि एंड्रॉयड पर ऑटोमेटिकली ऑप्शन होता है, आपको जस्ट इनेबल करना होता है। क्रिएट अ पास की का ऑप्शन है और डिलीट किस तरीके से पास की करना है वो भी मैं दिखाऊंगा। तो क्रिएट अ पास की ऑप्शन पर आप जब जाएंगे, यहाँ पर आप क्रिएट अ पास की क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको प्रॉम्प्ट मिलेगा जो ये कहता है कि आप अपने Google account में fingerprint से, फेस अनलॉक से या screen lock से या हार्डवेयर सिक्योरिटी की को यूज़ कर सकते हैं ऑन this device, या किसी और device पर भी अगर आपको मान के चलिए किसी अननोन या किसी फ्रेंड के device पर आप अपने account पर लॉगिन कर रहे हैं और वहाँ passkey से करना चाहते हैं तो आप वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं passkey from a different account और आपका device उस device के आसपास होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शन आ रहा है यूज़ अनदर device, यानी कि अगर मान के चलिए मेरा passkey पहले से बना होता और मेरे लिए अननोन device होता तो मैं इस ऑप्शन को यूज़ कर सकता था, बट क्योंकि मैं passkey पहली बार क्रिएट कर रहा हूँ, मेरे लिए अननोन device नहीं है, मैं अपनी device पर ही passkey कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू प्रेस। अब यहाँ पर passkey क्रिएट करने के लिए वो मुझसे एक तरीके से इस device पे जो मेरा विंडोज़ का password है वो यहाँ पर पिन जो मैं अपने device पर यूज़ कर रहा हूँ वो मांग रहा है, तो मैं वो पिन यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। आप देख सकते हैं ये मैंने जिस तरीके से पिन एंटर किया उसके बाद ये अब इस account में मेरा passkey यहाँ पर आप देख सकते हैं बन गया है। इतना आसान है इस तरीके से passkey क्रिएट करना। अब मैं इस device पर जब भी लॉगिन करूंगा और अपने मैं Google Gmail dot com या Google का कोई भी अपना account करूंगा तो डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगा, मुझे password enable नहीं करना होगा। और अगर मुझे ये डिलीट करना है, मान के चलिए मेरा ये device है, मैं इस पर अपना passkey नहीं रखना चाहता, तो बड़ा आसान है, मुझे यहाँ से जाके सिर्फ इसे क्लोज़ करना है और ये डिलीट हो जाएगा। ये देख सकते हैं you will not be you will no longer be able to use this passkey, और नई passkey क्रिएट करनी होगी। तो ये मैंने यहाँ से इस तरीके से जाके रिमूव कर दिया। आपको बस ध्यान ये रखना है, Google की account सेटिंग्स में जाकर के, सिक्योरिटी में जाकर के passkeys ऑप्शन आपको मिल जाएगा। और कभी भी किसी और device पर, किसी और की device पर, किसी अनजानी device पर passkey आपको क्रिएट नहीं करना है, अपनी ही device पर passkey क्रिएट करना है और इसे आप यूज़ कर पाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर आपके passkey से रिलेटेड या इसके अराउंड कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो वो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब ज़रूर देता हूँ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।